Me Dr. Atul Garg, Government Bangur College, Didwana.
Dear students, today we come to the new formula, Gauss quadrature formula, to calculate the value of definite integral. हमने संख्यात्मक विश्लेषण विश्लेषण में जो टॉपिक शुरू कर रखा है संख्यात्मक समाकलन, उसमें अगर इंटीग्रल के अंदर कोई ऐसा मान दिया गया, फंक्शन ऐसा दिया गया जिसको हम इंटीग्रेट नहीं कर पा रहे, तो संख्यात्मक रूप से बिना इंटीग्रेट करे हम मान निकाल लेते हैं। आज उसमें एक नया फॉर्मूला पढ़ते हैं, गॉस क्वाड्रेचर फार्मूला। अभी तक हमने चार फॉर्मूले पढ़े थे, ट्रापीजोइडल नियम, सिम्पसन वन थर्ड नियम, सिम्पसन थ्री एट नियम और सिम्पसन वेडले रूल। ये चार फॉर्मूले अपन ने पढ़े, उसके क्वेश्चंस भी किए। तो आज आगे चलते हैं। अगर अंतराल असमान भी दिया हुआ है, वो पहले वाले चार फॉर्मूले तो समान अंतरालों के लिए थे, इसमें अगर अंतराल असमान भी है तो भी हम गॉस क्वाड्रेचर फार्मूला लगाकर डेफिनेट इंटीग्रल का मान बिना इंटीग्रल किए, इंटीग्रेट किए प्रश्न को कर सकते हैं। तो गॉस ने जो फॉर्मूला डेराइव किया है अनइक्वल डिस्टेंसेस पॉइंट के लिए, उसमें फॉर्मूला है माइनस वन से plus one F U D U. ये जो फॉर्मूला बना हुआ है माइनस वन से plus one F U D U होता है W zero F U zero plus W one F U one plus W N F U N, last point W N F U N है, वेयर you आई पाथ कहलाते हैं सारे और ये भार कहलाते हैं डब्ल्यू आई। पाथ और भार इनका नाम है, नोड्स एंड वेट्स। जिसने भी इसमें W zero, W one, W three, W four, W N जो काम में आए तो वेट्स हैं, और इसमें जो U zero, U one, U two, U N काम में आए वो पाथ हैं या नोड्स हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल जो हमारा इंटीग्रल हमें जो दिया गया होगा वो ए से B F x D x दिया गया होगा, और ये गॉस क्वाड्रेचर फॉर्मूले में लिमिट लगती है माइनस वन से प्लस वन। तो सबसे पहले ए से बी लिमिट को हमें माइनस वन से प्लस वन में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तभी हम गॉस क्वाड्रेचर फार्मूला लगा सकते हैं। कोई भी प्रश्न है, जैसे मान लीजिए दे दिया जीरो से छः d x upon one plus x का मान निकालिए, तो अब ये जीरो से छः लिमिट है, अपने को चाहिए कि माइनस वन से प्लस वन, तो इसको कन्वर्ट करने का क्या तरीका है? तो इसको कन्वर्ट करने के लिए हम प्रतिस्थापित करेंगे x is equal to b minus a by two u plus b plus a by two. ये प्रतिस्थापन अपन करेंगे तो लिमिट अपने आप ही u की माइनस एक से प्लस एक में कन्वर्ट हो जाएगी। अभी आगे प्रश्न करेंगे तब देख लेंगे। तो एफ एक्स का मान एफ एक्स की जगह अपन ने लिख दिया b minus a by two u plus b plus a by two, तो ये एफ यू कहलाता है। मान लिया ये एफ यू हो गया।
तो इससे अगर अपन डी एक्स निकालें, इस वाले मान से डी एक्स निकालें तो डी एक्स हो गया b minus a by two d u, ये इसका मान आ गया। तो अब आगे चलते हैं। प्रश्न दिया हुआ है अपने को ए से b f x d x, तो ये डी एक्स का मान तो b minus a by two d u बन गया और लिमिट यहाँ पर माइनस वन से plus one f u d u में कन्वर्ट हो गया। जबकि प्रतिस्थापन अभी अपन ने बताया है कि x is equal to b minus a by two u into b plus a by two में प्रतिस्थापित करते हैं तो लिमिट्स में चेंज हो जाएगी। अब अपन यू आई और डब्ल्यू आई ये सारे मान निकालेंगे। तो ये एन के विभिन्न मानों के लिए अपने को ज्ञात करना है। तो एन के मान ज़ीरो, एक, दो लेने पर अपने को गॉस एक बिंदु सूत्र, गॉस द्विबिंदु सूत्र और गॉस त्रिबिंदु सूत्र मिलता है। बिंदु जितने पॉइंट होते हैं उसके अनुसार इसको कहा गया है। जैसे एन बराबर ज़ीरो, पहला स्थिति लेते हैं you I you आई और डब्ल्यू आई निकालने की। तो पहली स्थिति लेते हैं जब एन बराबर ज़ीरो, तो एन बराबर ज़ीरो से केवल you zero और डब्ल्यू ज़ीरो आएगा। तो you zero निकालने के लिए तो फॉर्मूला है d u u square minus one is equal to zero होता है। D by d u u square minus one is equal to zero होता है। इससे यू का मान निकालें तो टू you बराबर ज़ीरो, तो you zero बराबर ज़ीरो, क्योंकि एक बिंदु सूत्र एन बराबर ज़ीरो रख रहे हैं तो एक ही बिंदु आएगा। तो you zero का मान तो ज़ीरो लिखना है और डब्लू जितने भी होते हैं उन सबका योग दो होता है, तो चूंकि ये एक बिंदु सूत्र है इसलिए डब्लू ज़ीरो बराबर टू ही रहेगा। और वैसे इनको निकालने का फॉर्मूला है, एक तो summation i is equal to zero to n W I U I की power two n is equal to two upon two n plus one. इसमें अगर अपन आई बर, एन बराबर ज़ीरो रख दें तो ज़ीरो रखने पर यहाँ पर ये अगर अपन ज़ीरो रखते हैं इसमें तो ये मान टू ही बनता है, तो डब्लू का मान टू अपन ने ले लिया, क्योंकि you zero तो ज़ीरो है, तो समेशन you आई हो गया टू, तो U W zero is two. तो माइनस वन से प्लस वन ये मान लिख रहे हैं, तो माइनस वन से plus one f u d u इस केस में कहलाएगा W zero f u zero. बस वन पॉइंट फार्मूला है, इसलिए डब्लू ज़ीरो और you zero का मान निकाला है अपन ने केवल वन पॉइंट। तो माइनस वन से one f u d u हो गया W zero f u zero, जो कि हो गया डब्लू ज़ीरो का मान तो टू है, एफ ज़ीरो you zero का मान है ज़ीरो, तो एफ ज़ीरो आ गया। तो इस प्रकार एक बिंदु सूत्र जो अपन ने भी काम में लिया वो ए से b f x d x बन गया b minus a by two f u d u minus one से प्लस वन लिमिट में बदल गई। अब ये हो गया b minus a by two और ये अपन ने इंटीग्रल की वैल्यू अभी निकाली है टू एफ ज़ीरो, तो b minus a by two और टू तो कट गया इसमें, टू बाहर है तो टू से टू कैंसिल कर दिया है और कुछ नहीं है, तो बी माइनस ए तो ऐसा ही बचा एफ ज़ीरो। तो एफ ज़ीरो का मान निकालें तो a plus b by two last वाला बच गया, तो zero plus a plus b by two आएगा, ज़ीरो शुरू में हो जाएगा। It is correct up to one degree, केवल एक डिग्री तक ये मान सही है। अब निकालते हैं दो बिंदु सूत्र जब एन बराबर एक पुट करें तो इसके लिए यू का मान निकालने का तरीका होगा d two u by d square, d, d two by d u square, u square minus one का होल स्क्वायर ज़ीरो होना चाहिए। अगर त्रिबिंदु सूत्र होगा वो d cube by d u cube, u square minus one का क्यूब ज़ीरो लेंगे। खैर इसमें अपन ये दो बिंदु सूत्र है इसलिए यू का मान निकाला तो twelve u square minus four is equal to zero और u is equal to plus minus एक बटे अंडर रूट तीन। तो you zero तो हो गया प्लस माइनस एक बटे अंडर रूट तीन और you one हो गया प्लस एक बटे अंडर रूट तीन। ये you zero और you one के मान आ गए। अब डब्लू ज़ीरो डब्लू वन का योग दो होना चाहिए, तो इसको रखें तो डब्लू ज़ीरो माइनस एक बटे अंडर रूट तीन प्लस डब्लू वन प्लस एक बटे अंडर रूट तीन ज़ीरो होगा, क्योंकि सारे यू आई डब्लू आई इनका योग ज़ीरो होता है, समेशन डब्लू आई टू होता है। तो इससे आ गया डब्लू ज़ीरो बराबर डब्लू वन बराबर वन। तो अपन ने यू के दोनों मान निकाल लिए और डब्लू के भी दोनों मान निकाल लिए, तो माइनस वन से plus one f u d u इस केस में द्विबिंदु सूत्र में होगा W zero f u zero plus W one f u one. तो ये बिंदु अपन ने इसमें रख दिया। तो ए से b f x d x का मान जो minus b by two, b minus a by two integral minus one से plus one f u d v था, तो वो हो गया b minus a by two तो एज it is, और ये हो गया W zero f u zero plus W one f u one. It is correct up to degree three, ये तीन कोटि तक ये उत्तर सही है। अब आते हैं त्रिबिंदु सूत्र पर, गॉस थ्री पॉइंट फार्मूला, त्रिबिंदु सूत्र। ये अक्सर सवालों को हल करने में यही काम में लेते हैं। जब एन बराबर दो रखेंगे तो गॉस त्रिबिंदु सूत्र आएगा, तो इसमें तीन बिंदु आएंगे W zero W one W two और U zero U one U two. तो उससे जो फॉर्मूला है अपना वो W zero f u zero plus W one f u one plus W two f u two के बराबर हो जाएगा। तो सबसे पहले मान निकालते हैं। तो एक तो यू का मान निकालने के लिए d cube by d x d u cube u square minus one का होल क्यूब बराबर जीरो आएगा। इसको हल करें, तीन बार अवकलित करके मान निकालें तो यू का मान आ रहा है प्लस माइनस अंडर रूट तीन बटे पाँच और जीरो। तो इसका मतलब you zero तो हो गया माइनस अंडर रूट तीन बटे पाँच, you one हो गया ज़ीरो, you to हो गया प्लस अंडर रूट तीन बटे पाँच। अब इन मानों के लिए अपन डब्लू भी निकालें तो डब्लू के लिए W zero plus W one plus W two तो दो के बराबर होना चाहिए।
और W zero F U zero plus W one F U one plus W two F U two का मान दोनों सबका समेशन ज़ीरो होना चाहिए। तो इससे माइनस वन से प्लस वन आया, इससे अपन ने W zero W one W two निकाले तो वो आए पाँच बटे नौ, आठ बटे नौ, पाँच बटे नौ, याद रखिए इनको। तो U zero U one U two और W zero W one W two इनके मान याद होने चाहिए गॉस त्रिबिंदु सूत्र के लिए, ये ध्यान रखना। तो अब अपना माइनस वन से plus one F U D U बन गया W zero F U zero plus W one F U one plus W two F U two. तो ये मान अपन सारे जो ऊपर दिए गए रख देंगे और आंसर निकाल लेंगे, जो अपने को इंटीग्रल दिया उसका मान निकाल लेंगे। तो दो बातें ध्यान रखनी है, एक तो जो भी इंटीग्रल दिया है उसकी लिमिट प्रतिस्थापन द्वारा माइनस वन से प्लस वन में पहले चेंज करेंगे और फिर गॉस त्रिबिंदु सूत्र लगाते हैं तो U zero U one U two का मान फिक्स है हर सवाल के लिए। इसी प्रकार W zero W one W two का मान जो मैंने लिखा हुआ है पाँच बटे नौ, आठ बटे नौ और पाँच बटे नौ, ये फिक्स है। तो हर सवाल में ये मान तो फिक्स है। केवल एफ यू ज़ीरो है तो एफ जो फंक्शन दिया गया उस पर डिपेंड करेगा, you zero तो मान फिक्स है। तो you zero जो है उसको जो मान दिया गया होगा एफ का फंक्शन का उसमें रखेंगे और वैल्यू निकालेंगे। एक क्वेश्चन के माध्यम से इसे समझ लेते हैं तो आसानी से समझ में आ जाएगा। क्वेश्चन है evaluate the following integral by using Gauss three point quadrature formula. Gauss त्रिबिंदु सूत्र का उपयोग करके इस समाकलन का मान ज्ञात कीजिए। तो ज़ीरो से एक d x over one plus का अपने को इंटीग्रल दे रखा है। अब हम जानते हैं ए से B F x D x बराबर माइनस वन से plus one F U D U हो जाता है जब प्रतिस्थापन अपन करते हैं एक्स बराबर b minus a by two U plus b plus a by two. तो मान रख दें ए और बी का, ए बराबर तो यहाँ पे ज़ीरो है और बी बराबर एक है, तो एक्स बराबर आ गया एक माइनस ज़ीरो बटे दो you plus एक प्लस ज़ीरो बटे दो, तो एक्स बराबर आ गया u plus one by two, तो डी एक्स बन जाएगा डी you by two, ये डी एक्स बन जाएगा d u by two. U चाहे तो अपन निकाल सकते हैं, टू एक्स माइनस वन बनेगा। Now transforming integral zero one two minus one two plus one we है। अब ये जो इंटीग्रल है जो अपने को दिया गया था ज़ीरो से one d x over one plus x, इसकी लिमिट माइनस वन से प्लस वन बन जाएगी। डी एक्स की जगह तो आएगा डी यू बटे दो, तो ये तो डी यू बटे दो, और वन प्लस एक्स की जगह बन गया वन प्लस एक्स है u plus one by two, ये अपन ने ऊपर निकाला है एक्स बराबर u plus one by two और डी एक्स बराबर डी you by two, तो दोनों मान इसमें रख दिए, तो ये बना माइनस वन से plus one d u over u plus तीन, ये आई का मान बना, जो सवाल दिया गया उसका मान ये है। Now using Gauss three point formula, तीन पॉइंट फार्मूला यूज़ कर रहे हैं, तो इसमें देखो एफ यू तो है one upon u plus three, इसमें u zero, u one, u two अपने मान वही है, माइनस तीन बटे अंडर रूट पाँच, माइनस अंडर रूट तीन बटे पाँच, जीरो और प्लस अंडर रूट तीन बटे पाँच, और u zero, u one, W zero, W one, W two के मान है पाँच बटे नौ, आठ बटे नौ और पाँच बटे नौ। तो ये नीचे मान मैंने लिख दिए हैं, ये मान इसमें रख दें तो आई का मान बन गया पाँच बटे नौ, इसमें F u zero plus F u two दोनों का आएंगे तो एफ माइनस अंडर रूट तीन बटे पाँच plus F plus under root तीन बटे पाँच, क्योंकि पाँच बटे नौ दो में आता है, अपन ने दोनों में कॉमन ले लिया। फिर बीच में आठ बटे नौ आएगा यू वन का मान, तो एफ ज़ीरो उसमें यू ज़ीरो ज़ीरो है, तो आप चाहो तो सीधा लिख लो पाँच बटे नौ W zero F U zero, तो पाँच बटे नौ एफ माइनस अंडर रूट तीन बटे पाँच प्लस आठ बटे नौ एफ ज़ीरो प्लस पाँच बटे नौ एफ अंडर रूट तीन बटे पाँच। तो इसमें अंडर रूट तीन बटे पाँच, पाँच बटे नौ कॉमन था दो जगह, तो वो अपन ने एक साथ लिख लिया। अब एफ माइनस अंडर रूट तीन बटे पाँच का मान निकालें, जबकि एफ यू है एक बटे यू प्लस तीन, तो एक बटे यू प्लस तीन तो ये रहा एफ माइनस अंडर रूट तीन बटे पाँच का, एफ अंडर रूट तीन बटे पाँच का मान ये रहा, और एफ ज़ीरो का मान एक बटे यू प्लस थ्री है तो यू की जगह ज़ीरो रख दिया। इसको अपन कैलकुलेट कर लेते हैं, तो ये मान आ रहा है आठ बटे सत्ताईस और पाँच बटे नौ प्लस छः बटे नौ माइनस तीन बटे पाँच, मतलब दो सौ बासठ बटे तीन सौ अठहत्तर आ रहा है, जिसका मान zero point six nine three one two होता है। तो यही इसका आंसर कहलाएगा। तो इस तरह से गॉस त्रिबिंदु सूत्र के द्वारा, जिसमें u की और w की तीनों वैल्यू, तीनों बिंदु u zero, u one, u two, W zero, W one, W two हर सवाल के लिए यही रहेंगी जो फिक्स है, मैंने इसमें बताई है। बस केवल फलन पे डिपेंड करेगा कि u में क्या फलन बना है, उसका मान रख के अपन मान निकाल सकते हैं। तो ठीक तरह से इसको कर लीजिए। तो गॉस, गॉस क्वाड्रेचर फार्मूला और उसमें भी त्रिबिंदु सूत्र जो अपन ने पढ़ा है, इस पे सवाल पूछ लेते हैं, तो इसको अच्छे से तैयार कर लीजिए।